Hello everyone, this is Vishal. So guys, काफ़ी जो स्टूडेंट है वो काफ़ी दिनों से एज ए उनकी क्वेरी है या मतलब रिकमेंडेशन है कि सर प्लीज़ जो भी काफ़ी एज ए हम लोग कैसे यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट करें या कॉलेज को after clearing state level exam, university level exam, J R F N S R F. So guys, आज का जो सेशन है हमारा टोटली इसी पे डेडिकेटेड है। आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे how to select university और college after M S C, college for M S C and P H D after qualifying state level, university level and J R F and S R F exam. So guys, जितने भी आपके एज ए जूनियर हैं, बैचमेट या सीनियर हैं, मैक्सिमम से मैक्सिमम इस वीडियो को शेयर करिए। जो भी आपकी एज ए क्वेरी या डाउट है प्लीज़ उसे कमेंट सेक्शन बॉक्स में राइट डाउन करिए। सो, आज का जो सेशन है हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो सबसे बड़ी मेजर प्रॉब्लम आती है किसी भी स्टूडेंट के लिए एज ए जब वो अपना यूजी कंप्लीट करता है तो कुछ लोग एज ए JRF की प्रिपरेशन करते हैं, कुछ मास्टर के बाद SRF की प्रिपरेशन करते हैं, कुछ स्टूडेंट होते हैं जो अपने State Level एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं, जैसे एमपी वाले एमपी पी करते हैं, राजस्थान वाले रिट करते हैं एंड यूपी वाले यूपी कैडेट की प्रिपरेशन करते हैं। तो आफ्टर क्लियरिंग एग्ज़ाम उनके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि कौन सी यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करें। जैसे अब यूपी में है, यूपी कैडेट के अंतर्गत मतलब फोर यूनिवर्सिटियाँ टोटल एग्ज़ाम के उस एग्ज़ाम के क्राइटेरिया में आती हैं। तो एज ए तो स्टूडेंट के माइंड में सबसे बड़ा यही प्रॉब्लम होता है कि हम कौन सी यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट करें, तो उसी को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। सेम प्रॉब्लम JRF में भी आती है क्योंकि एज ए नेशनल लेवल का एग्ज़ाम है वो, तो उसमें काफ़ी यूनिवर्सिटी प्रेजेंट टाइम पे सिक्सटी एट सिक्सटी नाइन यूनिवर्सिटियाँ जो उसमें इंक्लूड हैं। तो आपको किस हिसाब से आपको कौन सी यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट करना है उसके आज हम लोग डिस्कस करेंगे। क्या उसकी क्राइटेरिया, फर्स्ट जो क्राइटेरिया है वो सबसे पहले तो डिपेंड करेगा आपकी रैंक, आपकी रैंक कितनी आ रही है। सबसे बड़ा जो मेजर फैक्ट होता है यही डिपेंड करता है कि आपको कौन सी यूनिवर्सिटी मिलेगी और कौन सा सब्जेक्ट मिलेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप काफ़ी हार्ड वर्क मतलब आपके रैंक डिसाइड करेगी कि आपको कौन सी यूनिवर्सिटी मिलने वाली है और कौन सा सब्जेक्ट। जो और दूसरा जो सेकंड आता है वो नेम एंड फ्रेम। तो आपको अकॉर्डिंग टू यूनिवर्सिटी का टॉप जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हैं उनके नेम और उनकी फ्रेम के बेसिस पे आपको करना है। जैसे as A I R I हो गया आपने JRF एग्जाम में और SRF में, एन डी आर आई हो गया, G B P U T हो गया, टी एन यू हो गया, और जो भी State Level की और भी जो उसमें यूनिवर्सिटियाँ एज ए कोई लोग सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए एज ए बी एच यू को भी प्रिफर करते हैं, कुछ आर पी सी यू को प्रीफर कर सकते हैं, कुछ Rani Lakshmibai central agriculture university को प्रीफर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये यूनिवर्सिटी टॉप की होने के साथ यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर भी काफ़ी कम और पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का थोड़ा फीस स्ट्रक्चर ज़्यादा है, तो same G B P U T का भी थोड़ा सा as a fees structure university को थोड़ा ज़्यादा है। तो अगर आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटी विद फीस कम लो फीस चाहिए तो आप R P C U, central B H U and Rani Lakshmibai central agriculture university को प्रीफर कर सकते हैं।
सेकंड जो होता है वो फैकल्टीज़, किसी भी यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट करने का सबसे बड़ा जो मैटर होता है, एज ए नाम नेम के बेसिस पे भी तो हम यूनिवर्सिटी का सेलेक्ट कर लेते हैं, बट कुछ प्रॉब्लम होती है जब वहाँ पे हम जाते हैं तो वहाँ पे देखते हैं फैकल्टी जो होती है डिपार्टमेंट में काफ़ी कम होती है। किसी फैकल्टी में तीन मेंबर चल रहे हैं, दो प्रोफेसर एक प्रोफेसर, तो ये काफ़ी प्रॉब्लम फेस करते हैं स्टूडेंट आफ्टर एडमिशन के बाद। पहले तो चीज़ों पता नहीं होती उनको, वो सिर्फ नेम के बेसिस पे एडमिशन ले लेते हैं। तो नाम के बेसिस पे आप ना जाइए। फर्स्ट ऑफ ऑल जो यूनिवर्सिटी आप सेलेक्ट कर रहे हैं उसके बारे में उसकी साइट से जाके हर डिपार्टमेंट का फैकल्टी को चेक करिए कि कितने फैकल्टी मेंबर वहाँ हैं, क्योंकि कोई भी यूनिवर्सिटी जो थी वो पुरानी अगर इस्टेब्लिशमेंट हुआ है तो पहले से अगर उसका साख बना है तो ये नहीं कि अभी तक वो अच्छा वर्क कर रही है, क्योंकि धीरे धीरे फैकल्टी मतलब मेंबर रिटायर होते हैं, न्यू रिक्रूट किसी भी स्टेट या किसी यूनिवर्सिटी में हो नहीं रहा, क्योंकि वो काफ़ी प्रॉब्लम होता है, काफ़ी प्रोग्रेसिव, क्योंकि एज ए ये यूनिवर्सिटी लेवल की वैकेंसियाँ करता है अपना और काफ़ी प्रॉब्लम होती है उसमें वैकेंसी में। तो आप लोग फैकल्टी को एक बार चेक कर लिया करिए जो भी यूनिवर्सिटी आप अलॉटमेंट करवा रहे हैं। थर्ड जो होता है वो लेबोरेटरी होती है कि एज ए लैब कैसा है उस यूनिवर्सिटी के आपके डिपार्टमेंट का, क्योंकि जब आप एडमिशन लेते हो तो आपको रिसर्च वर्क भी आना चाहिए, तो रिसर्च वर्क के लिए आपको लैब चाहिए, लैब में इंस्ट्रूमेंट हैं कि नहीं है, कितना वहाँ पे रिसर्च वर्क हो रहा है, ये चीज़ें आप अगर कोई आपका सीनियर है वहाँ पे तो आप उससे भी कंसल्ट कर सकते हैं और नेट से भी आप कंसल्ट कर सकते हैं। फोर्थ जो आता है वो प्लेसमेंट सेल, क्योंकि आप एज ए मास्टर में एडमिशन ले रहे हैं या यूजी में एडमिशन ले रहे हैं या पीजी में या पीएचडी में ले रहे हैं, तो उसका प्ले-, प्लेसमेंट सेल चेक करिए कितना वो एक्टिव है, क्योंकि वहाँ पे प्लेसमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा। अगर आप मास्टर कंप्लीट कर रहे हैं या पीएचडी कंप्लीट कर रहे हैं तो वहाँ पे प्लेसमेंट सेल कितना एक्टिव है ये देखना पड़ेगा, क्योंकि एज ए मास्टर कंप्लीट करने के बाद आपको कोई सिक्योरिटी तो है नहीं कि आपको जॉब मिल जाएगी, चाहे आप आई आर आई से कंप्लीट करो चाहे आप एन डी आर आई से कंप्लीट करो, कहीं से भी कंप्लीट करेंगे after completion, completion your P G you have should done competitive exam or for going S R F or P H D. अब पी एच डी कंप्लीट करने के बाद आपको और भी प्रॉब्लम जो वो फेस करनी है, आपको हर यूनिवर्सिटी लेवल पे इंटरव्यू देना पड़ेगा, आपको अपना ए पी आई स्कोर बढ़ाना पड़ेगा। ये सब चीज़ें होती हैं जो कि काफ़ी प्रॉब्लम है जो स्टूडेंट को अभी वो जब एडमिशन लेता है ये सब नहीं उसको पता होता है, लेकिन बाद में वो फेस करता है। नेक्स्ट जो है वो city connectivity, as a university की लोकेशन क्या है, सिटी से कितना मतलब वो कनेक्ट है यूनिवर्सिटी, ये भी डिपेंड करता है, क्योंकि आप कुछ स्टूडेंट होते हैं जिनका टारगेट होता है कि JRF स्कॉलर लेके हमको एज ए किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करना है, तो ये भी डिपेंड करता है कि एज ए कितनी आपको कोचिंग वहाँ पे आपको जो भी मटेरियल वो मिल जा रहा है। प्रेजेंट टाइम पे तो ये चीज़ें मतलब थोड़ा दूर हो चुकी हैं जब से ऑनलाइन का ज़माना चल गया है, तो इसको भी आप चेक कर लीजिएगा सिटी कनेक्टिविटी कितनी है। नेक्स्ट जो है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, check university and college accreditation and also department accreditation. So please आपको जो भी यूनिवर्सिटी आप सेलेक्ट कर रहे हैं पहले उसका आईसीआर लिस्ट में चेक कर लीजिए कि वो आईसीआर के एक्रीडेशन में है कि नहीं और उसका कॉलेज एक्रीडेशन में है कि नहीं, जिस कॉलेज में आप एडमिशन ले रहे हैं, या कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर में ले रहे हैं, कॉलेज ऑफ हॉर्टिकल्चर में ले रहे हैं, College of fisheries science में ले रहे हैं, college of home science and community science में ले रहे हैं, college of veterinary and animal husbandry science में ले रहे हैं, तो इसको चेक कर लीजिए कि यूनिवर्सिटी तो मान लीजिए एक्रीडिटेशन में होती है बट उसका कॉलेज जो है वो एक्रीडिटेशन में नहीं होता। ये चीज़ें आपको कंफर्म करनी है। और लास्ट में जो है आप जिस डिपार्टमेंट में एडमिशन ले रहे हैं उस डिपार्टमेंट का भी चेक कर लीजिए कि वो उस डिपार्टमेंट जो है वो एक्रीडिटेशन प्रोसेस में है कि नहीं। जस्ट लाइक आप सोशल साइंस से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप अगर चेक कर लीजिए कि आप एक्सटेंशन डिपार्टमेंट वहाँ का है वो आई सी आर के एक्रीडिटेशन में है कि नहीं। एक्सटेंशन में अगर आप एडमिशन ले रहे हैं तो वो आई के आई सी आर एक्रीडिटेशन में है कि नहीं। इस चीज़ों को काफ़ी आप कंफर्म कर लीजिए क्योंकि ये काफ़ी आगे चल के प्रॉब्लम क्रिएट होती है, क्योंकि कोई यूनिवर्सिटी है जो आई सी आर एक्रीडिटेशन में होती है बट उसके कॉलेज नहीं होते आई सी आर एक्रीडिटेशन में। जैसे आर पी सी यू है उसके कुछ कॉलेज जो हैं वो आई सी आर एक्रीडिटेशन में नहीं है, तो इसको आप चेक कर लीजिएगा प्लीज़। तो I think लगता है ये जो क्राइटेरिया थे इतने सुफिशिएंट है किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज को सेलेक्ट करने के। तो अगर आपकी कुछ और क्वेरी है या डाउट है तो उसे प्लीज़ कमेंट सेक्शन बॉक्स में राइट डाउन करिए। आज का जो सेशन है हम लोग एंड करते हैं। Please like share and subscribe. Thank you for listening.